Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician director JaipurDoorbeenHospital। आज हम बात करने जा रहे हैं प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम के बारे में, यानी कि महीने से पहले होने वाले जो मूड चेंजेस आ जाते हैं, चिड़चिड़ापन आता है, थोड़ा शरीर में भारीपन लगता है और काम करने की इच्छा नहीं होती, नींद प्रॉपर नहीं आती है। तो ये जो सारे सिम्टम्स होते हैं मिलकर जिसको बोलते हैं ना कि आ, क्या आपका महीना आने वाला है या आपका महीना आया हुआ है, ये कॉमन डिक्टम सा बना हुआ है। तो ये सबको मिला के बोलते हैं कि प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम। प्रीमेंस्ट्रुअल यानी कि महीने से पहले के दिनों में होने वाले चेंजेस। अब सवाल मन में आता है कि आखिर ये सिम्टम्स आते क्यों हैं या ये चेंजेस क्यों दिखाई देते हैं और क्यों हमारी परेशानी का कारण बनते हैं। तो ये जो कारण इसका जो मोटे तौर पर है हार्मोन्स का चेंजेस है। जब भी अंडेदानी में अंडा बनता है और फूटता है तो एक हार्मोन्स का पीक आता है और एकदम से पीक नीचे आता है, यानी कि लेवल बढ़ा और एकदम से डाउन हुआ। तो ये जो पीक आने के कारण जो हार्मोन्स में चेंजेस आता है उसकी वजह से मूड में चेंजेस आते हैं कि जो कि जिस हार्मोन पे मूड डिपेंड करता है वो डोपामीन का सिक्रेशन एकदम से कम हो जाता है, जिसकी वजह से डिप्रेशन जैसे सिम्टम्स बढ़ जाते हैं। इसके अलावा जैसे ही बॉडी के अंदर ईस्ट्रोजन कम होकर प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ने लगता है तो वाटर रिटेंशन यानी कि अपना जो बॉडी है वो पानी को स्टोर करने लग जाती है, इसकी वजह से ब्लॉटिंग के सेंसेशंस आने लगते हैं और मूड चेंजेस होते हैं। इसलिए अपने को चिड़चिड़ापन, घबराहट, चिड़, एंजाइटी, ये इस तरीके के सिम्टम्स आने लगते हैं। और आ, महीना शुरू होने वाला होता है तो उससे पहले अपने को पीरियड्स में पेन भी शुरू हो जाता है, तो किसी किसी को पेड़ों में दर्द भी रहता है और थोड़ी वीकनेस या कमज़ोरी भी महसूस होने लगती है, तो कोई बैक एक, बॉडी एक या लेग क्रैम्प्स के भी कंप्लेन करता है। तो ये जो सारे सिम्टम्स हैं, अब हमने ये समझा कि हार्मोन चेंजेस के कारण होता है और महीने के पहले जो 10 से 15 दिन में होने वाले जो चेंजेस हैं उन्हीं को हम प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम बोलते हैं। अब इनको कम कैसे किया जाए या इनसे गेट रिड ऑफ कैसे किया जाए, इनको कैसे मैनेज किया जाए, क्योंकि महीना तो हर महीने आने वाला है और यानी कि जब महीना आएगा तो उसे 10 दिन पहले अपनी प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी, महीना 3 दिन रहेगा वो भी एक प्रॉब्लम रहेगी। यानी एक महीने के बीच के जो 15 दिन हैं वो तो हमारे इसी महीने और महीने से रिलेटेड प्रॉब्लम्स में ही निकल गए। तो हमें क्या करना चाहिए कि जिससे ये सिम्टम्स कम हो जाएं और अपनी लाइफ थोड़ी सी कंफर्टेबल हो जाए, क्योंकि महीना नहीं आएगा ऐसा तो कोई रेमेडी नहीं है और ऐसा कर भी नहीं सकते, तो हमें इन सिम्टम्स को ही कम करना होगा। तो इसके लिए कुछ अपने को लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे, कुछ डाइट में मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे, जिससे कि हमारी ज़िंदगी में थोड़ा आराम आ सके। तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं कि अगर आप टाइम पर नहीं सोते हैं और टाइम पर नहीं उठ पाते हैं तो उस हैबिट को आपको बदलना पड़ेगा, यानी कि early to sleep early to rise.
यानी कि आप 10-11 बजे सो जाते हैं तो सुबह 6-7 बजे आराम से अपने 8 घंटे की एटलीस्ट नींद पूरी कर लीजिए। और यदि दिन में आपको थोड़ा बहुत भी रेस्ट करने को मिलता है तो आप आधे घंटा करीब अगर दिन में भी रेस्ट करते हैं तो आपकी बॉडी को रेक्स रिलैक्स मिलेगा। इसके अलावा यदि आपकी नाइट शिफ्ट का प्रॉब्लम है तो फिर आपको अपना शिफ्टिंग चेंजेस के लिए अप्लाई करना पड़ सकता है या फिर आपको थोड़ा सा दिन में आठ घंटे की नींद पूरी करनी पड़ेगी। दूसरा, यदि आप इंडोर एक्टिविटीज़ में रहते हैं और आपको बाहर सनलाइट नहीं देखने को मिलती है तो आपको ये प्लान आउट करना पड़ेगा, इंटेंशनली आपको सनलाइट में जाना पड़ेगा, क्योंकि सनलाइट एक बहुत ही बढ़िया मूड एलिवेटिंग फैक्टर है और विटामिन डी की भी आ, अपनी कमी को पूरा करता है। तो और मेलाटोनिन सिक्रीट होता है जिससे कि आपको डिप्रेशन कम होता है। तो विटामिन डी, मेलाटोनिन और मूड एलिवेशन के लिए आपको सनलाइट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आपकी बॉडी एक्सरसाइज के लिए यूज़ टू नहीं है तो आप धीरे धीरे उसे एक्सरसाइज के लिए यूज़ टू कीजिए और कम से कम हफ्ते में पाँच दिन 25 मिनट डेली एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए। एक्सरसाइज में आप मॉर्निंग वॉक कर सकते हैं, जिम जा सकते हैं, योगा कर सकते हैं, कुछ एरोबिक्स कर सकते हैं या जुम्बा कर सकते हैं। तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ के मोड हैं, बट डेफिनेटली 25 से 30 मिनट यानी कि आधा घंटा आप अपनी पूरी लाइफस्टाइल में शामिल कीजिए एक्सरसाइज को। अब बारी आती है कुछ आदतें सुधारने की, यानी कि अगर आप स्मोकिंग करती हैं, अल्कोहल लेती हैं तो ये आपको कम करना पड़ेगा या बंद करना पड़ेगा, क्योंकि स्मोकिंग और alcohol both are injurious to health. ये तो आपने बहुत बड़े बड़ा हर पैकेट पे पढ़ा होगा, बट डेफिनेटली स्मोकिंग से डिप्रेशन बढ़ता है और आ, अपना खाने पीने की आदतें भी बदल जाती हैं और हार्मोन्स लेवल भी बदल जाते हैं, तो ये हमें बंद करना होगा। इसके अलावा अगर आप बहुत लंबे समय तक काम करती हैं तो आपको अपने काम के समय भी थोड़े कम करने पड़ेंगे, और अगर आप बहुत ज़्यादा खड़े रहती हैं तो आपको थोड़ा आराम करना पड़ेगा। इसके अलावा फूड में शुगर का लेवल आपको कम करना पड़ेगा, क्योंकि फैटी एसिड लेवल और फूड में शुगर का लेवल और नमक, ये तीनों ही इस प्री मेंस्ट्रुअल सिम्टम्स को बढ़ावा देते हैं। तो थोड़ा शुगर कम करना है, थोड़ा एक्स्ट्रा नमक नहीं लेना है, और जो भी आप ऑयली और फैट वाली चीज़ें लेती है वो भी बंद करनी पड़ेगी। यानी कि आपको अपना बेकरी वाला पार्ट कट डाउन करना पड़ेगा, बाहर जो आप खाना खाती हैं वो भी थोड़ा कट डाउन करना पड़ेगा, यानी कि पिज़्ज़ा, बर्गर और पास्ता वगैरह ये थोड़े कम करने पड़ेंगे, क्योंकि इनमें ब्रेड्स होती हैं, पास्ता में स्टार्च होता है काफ़ी ज़्यादा, तो ये सब कार्बोहाइड्रेट का सोर्स है, तो आपको प्रोटीन का लेवल बढ़ाना पड़ेगा। इसके अलावा विटामिन बी ट्वेल्व और बी सिक्स का लेवल बढ़ाना पड़ेगा। तो बी सिक्स हमारा इनमें अंकुरित दालों में, मोठ में, मटर में और दूध में, इनमें पाया जाता है, तो आपको ये चीज़ें बढ़ानी पड़ेगी। इसके अलावा dairy and dairy related products, यानी कि आप दही, छाछ, रसगुल्ले ये ले सकते हैं, लेकिन रसगुल्ला अगर आप लेती हैं तो फिर शुगर जाएगा, तो आपको उसे अवॉइड करना है। पनीर आप ले सकते हैं। इसके अलावा हरी सब्जियां आप ऐड कर लीजिए और साथ ही में योगर्ट वगैरह भी आप ऐड कर सकते हैं, ताकि आपका डाइजेशन वगैरह ठीक रहे और इस प्रकार की प्रॉब्लम्स नहीं आए।
अब इसके अलावा ये सब काम करने के बाद भी अगर आपका प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम ठीक नहीं होता है तो आपको डॉक्टर की हेल्प की ज़रूरत पड़ सकती है। तो एक बार आप डॉक्टर के पास ज़रूर जाइए और अपना एक सोनोग्राफी और ब्लड टेस्ट ज़रूर करवा लीजिए। इसमें एक थायराइड का टेस्ट और प्रोलैक्टिन टेस्ट कराया जाता है, जिससे कि अगर ये कोई कारणों के थायराइड का प्रॉब्लम हो तो उसकी वजह से भी कई बार ऐसे सिम्टम्स आ सकते हैं, तो उसको रूल आउट करना ज़रूरी है। और कई बार यूट्रस का कोई प्रॉब्लम हो सकता है या ओवरी में कोई सिस्ट या गांठ हो सकती है जिसकी वजह से हार्मोन्स इम्बैलेंस हो जाते हैं, तो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, तो वो रूल आउट हो जाएं एक बार तो फिर आप सिंपल मेडिसिन्स ले सकती हैं, जिसमें कि ड्रॉस्पेरिनोन वाली जो 21 दिन वाली गोलियां होती है वो ली जाती है, जिससे कि एक हार्मोन्स का एक नॉर्मल लेवल बना रहता है और ये पिक एंड ड्रॉप्स नहीं आते हैं। अगर बहुत एलिवेशन आता है फिर नीचे आता है, तो इस तरह के क्या जो लेवल में ऊपर नीचे चेंजेस के कारण ये पूरा प्रीमेंस्ट्रुअल सिम्टम्स अपने को आते हैं, तो वो एक नॉर्मल लेवल पे आ जाएगा। तो ये डॉक्टर ही आपको प्रिस्क्राइब कर पाएंगे। तो जब आपका होम रेमेडीज़, आपका लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन काम नहीं आता, तो आप डॉक्टर के पास जाकर अपना इन्वेस्टिगेशन करवाइए और सलाह लीजिए, और जो मेडिसिन प्रिस्क्राइब की करी जाती है वो ज़रूर ले लीजिए। इसके बाद में भी अगर आपको प्रॉब्लम रहती है तो फिर आपको डॉक्टर के पास ही फॉलोअप रखना पड़ेगा। कई बार साइकेट्रिस्ट की भी ज़रूरत पड़ जाती है क्योंकि बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होता है तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए और फिर भी आपको और कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिख के अपने सवाल पूछ सकती हैं, हम उसके जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे के वीडियोस के आपके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।